और बताओ जी कैसे हो? तो हम लोग एक बार फिर से आ चुके भाई नहा धो के बिल्कुल साफ सुथरा होके। तो आज के वीडियो में हम लोग डीपली चर्चा करने वाले भाई आर्मर के ऊपर, ए टू जेड बात करेंगे और भाई नॉर्मल बातें नहीं करेंगे कि जैसे आर्मर कैसे बनाते हैं, वो तो पता है तुम लोगों को, ठीक है। तो थोड़ा सा घुस के बात करने वाले, तो चलो भाई वीडियो शुरू करते हैं। देखो आर्मर जो है वो शुरुआत होता है भाई इससे भाई, डायमंड आर्मर। बिल्कुल इसके पीछे जो आर्मर है ना, मतलब आयरन के आर्मर या फिर लेदर के आर्मर और चेन आर्मर, वो तो आर्मर ही नहीं है, <laughs> वो सिर्फ कपड़ा है भाई, ठीक है। असली आर्मर तो भाई इधर से शुरू होता है और नेदरराइट में जाके खत्म होता है। देखो अगर गेम के शुरुआत में ही तुमको भाई एक बढ़िया सा डायमंड आर्मर चाहिए तो फिर अपने पास दो ही रास्ता बचता है, या तो हम लोग माइनिंग कर ले, और माइनिंग के अंदर भी दो रास्ता बचता है भाई। एक होता है केव के अंदर जाके माइनिंग कर सकते हैं हम लोग, या फिर हम लोग स्ट्रिप माइनिंग कर सकते हैं। देखो केव के अंदर जाके माइनिंग कर सकते हैं, लेकिन उधर बहुत सारा मॉब्स होता है। और स्ट्रिप माइनिंग में भाई जब से 1.18 वाला अपडेट आया है, minecraft pocket edition में स्ट्रिप माइनिंग खत्म ही हो चुका है। मतलब डायमंड इतना रेयर हो चुका है भाई, दो तीन घंटा माइनिंग करने के बावजूद भी एक फुल आर्मर बन जाए इतना डायमंड नहीं मिलता। तो फिर जी करे कैसे? <laughs> सबसे बढ़िया और आसान तरीका है भाई ट्रेडिंग करके। हम लोग ट्रेडिंग करके भाई बहुत जल्दी एक पूरा डायमंड के आर्मर बना सकते हैं। देखो उसके लिए भी अपने को कुछ चीजें चाहिए होगा, जैसे कि अपने को चाहिए होगा ब्लास्ट फर्नेस और 24 आयरन एंड 75 कोल। अगर इतने का जुगाड़ कर लो तो तुम डायमंड आर्मर देख सकते हो, खरीद नहीं पाओगे लेकिन देख जरूर पाओगे। देखो अपने को क्या करना है, अपने को एक विलेज के अंदर आ जाना है और फिर भाई ये ब्लास्ट फर्नेस लगा देना है भाई। अभी इस ब्लास्ट फर्नेस से एक बंदा भाई आर्मरर बन जाएगा और उसके साथ अपने को ट्रेडिंग करना है। ओके तो चलो भाई ये वाला बंदा आर्मरर बन चुका है, अभी इसके साथ अपने को ट्रेडिंग करना है। तो ये आ गया ट्रेडिंग भाई, अपने को थोड़ा सा कोल के साथ ट्रेडिंग करना है। एग्जैक्ट भाई 75 कोल चाहिए होगा इसको नेक्स्ट लेवल पे ले आने के लिए। ये आ गया नेक्स्ट लेवल पे, अभी इसके साथ थोड़ा सा आयरन का ट्रेडिंग करना है। 24 आयरन का ट्रेडिंग करेंगे तो ये थर्ड लेवल पे आ जाएगा, ठीक है। ये लो जी, और ये थर्ड लेवल पे मेरे को डायमंड के बूट दे रहा है भाई। तो अभी से ये बंदा मेरे को डायमंड के बूट्स दे रहा है और अगर इसके साथ मैं थोड़ा सा और ट्रेडिंग करूंगा तो ये बंदा एक और डायमंड का चीज मेरे को देगा, या तो लेगिंग्स या फिर हेलमेट या फिर भाई चेस्ट प्लेट। तो इसके पास से हम लोग दो डायमंड की चीजें खरीद पाएंगे। उसके बाद मेरे को और एक आर्मरर के साथ ट्रेडिंग करना है और उसके पास से दो चीजें खरीदना है, बस काम खत्म भाई, पूरा डायमंड के आर्मर बन जाएगा। ये सबसे आसान तरीका है भाई एक पूरा डायमंड आर्मर बनाने का। ये सब तो ठीक है, चलता रहता है भाई, लेकिन अगर तुमको पूरा ही फोकट में एक डायमंड के आर्मर चाहिए, मतलब मेहनत करना ही नहीं है भाई, तो फिर तुम जा सकते हो भाई एंडसन सिटी के अंदर। उधर भाई 16.1% चांस होता है कि कोई सा भी एक चेस्ट में तुमको एक डायमंड के लेगिंग्स मिल जाए, बिल्कुल फ्री में भाई। अभी लेगिंग्स का जुगाड़ तो हो गया, लेकिन चेस्ट प्लेट का क्या? <laughs> फिर तुम जा सकते हो भाई एक वुडलैंड मेंशन के अंदर भाई, इधर थोड़ा सा सीक्रेट रूम ढूंढना पड़ेगा तुम्हें, फिर तुम्हें मिल सकता है एक पूरा डायमंड के ब्लॉक। हाँ, इधर भी बहुत तगड़ा डायमंड मिलता है। उसके बाद तुम जा सकते हो भाई नेदर फोर्ट्रेस के अंदर, उधर भी बहुत अच्छा डायमंड लूट मिलता है भाई लूट चेस्ट के अंदर। तो ये कुछ जगह है भाई जिधर जाके तुम्हें डायमंड मिल सकता है और एक पूरा आर्मर तुम बना सकते हो। अभी तुम लोग कहोगे कि फिर एंड सिटी में तो पूरा ही डायमंड आर्मर मिल जाता है, अगर एंड सिटी तक पहुंच गए <laughs> तो फिर डायमंड आर्मर का करना क्या है। चलो भाई आर्मर मिल गया। <laughs> अभी बात करते हैं एन्चेंटमेंट के ऊपर। काफी सारा एन्चेंटमेंट आता है तो हम लोग थोड़ा बहुत उसके ऊपर बात करेंगे। तो पहले जी बात करते हैं हेलमेट की एन्चेंटमेंट के ऊपर। हेलमेट के ऊपर दो एन्चेंटमेंट लगता है भाई, रेस्पिरेशन एंड एक्वा एफिनिटी। बिल्कुल भाई, तो पहले हम लोग रेस्पिरेशन के ऊपर बात करेंगे। ये आ गया अपना रेस्पिरेशन। देखो रेस्पिरेशन जब हम लोग पहन लेंगे ना तो हम लोग पानी के अंदर जाके सांस ले सकते हैं। देख लो भाई, ये बुलबुला अभी गायब नहीं हो रहा है। <laughs> अभी दस सेकंड तक ये बुलबुला गायब नहीं होगा। ये देखो अभी गायब होना शुरू हुआ, लेकिन मेन इंपॉर्टेंट चीज देख लो भाई कितना स्लो ये गायब हो रहा है। ये है रेस्पिरेशन का कमाल भाई। अगर नॉर्मल तरीके से हम लोग अंदर जाएंगे तो ये देख लो भाई कितना जल्दी बुलबुला जा रहा है। <laughs> तो रेस्पिरेशन का ये कमाल है, हम लोग पानी के अंदर थोड़ा बहुत सांस ले सकते हैं और आराम से सरवाइव कर सकते हैं भाई। तो चलो भाई अभी बात करते हैं नेक्स्ट हेलमेट का एन्चेंटमेंट के ऊपर, जो कि है भाई एक्वा एफिनिटी। ये जो एक्वा एफिनिटी है भाई, ये पानी के अंदर माइनिंग करने में काम आता है। ये हम लोगों ने पी लिया वाटर ब्रीदिंग पोशन एंड ये पहन लिया एक्वा एफिनिटी। अभी अगर हम लोग पानी के अंदर माइनिंग करेंगे तो देख लो भाई बिल्कुल नॉर्मल जैसे हम लोग ऊपर माइनिंग करते ना, सेम माइनिंग होगा। लेकिन यही चीज अगर हम लोग हेलमेट उतार के करने की कोशिश करेंगे तो देख लो भाई एक आयरन निकालने में कितना टाइम लग रहा है। तो एक्वा एफिनिटी भाई ज्यादा कुछ नहीं करता है, बस पानी के अंदर माइनिंग एकदम मक्खन बना देता है। उसके बाद बात करते हैं भाई बूट्स के एन्चेंटमेंट के ऊपर। देखो बूट्स में भाई तीन तरह के एन्चेंटमेंट लगता है। एक है फेदर फॉलिंग, भाई इसके ऊपर बात करने की जरूरत नहीं है, बहुत ही पॉपुलर एन्चेंटमेंट है भाई। फेदर फॉलिंग अगर तुम्हारे पास होगा तो ऊंचाई से तुम कूद सकते हो, डैमेज थोड़ा सा कम मिलेगा, ना के बराबर मिलेगा। बहुत ऊंचाई से कूद गए फिर अलग बात है। हम लोग बात करते हैं दूसरे एन्चेंटमेंट के ऊपर, जो कि है भाई डेप्थ स्ट्राइडर। देखो ये वाला एन्चेंटमेंट भी काफी ज्यादा तगड़ा है, बस इसको पहनना है और फिर पानी के अंदर जाना है। जैसे ही पानी के अंदर जाओगे ना भाई फ्लैश बन जाओगे बिल्कुल। देख लो कितना तेजी से स्विमिंग कर रहे हैं हम लोग। बिल्कुल भाई ये स्विमिंग करने में मदद करता है और काफी स्पीड अपना बढ़ा देता है। तो ये है अपना नॉर्मल वाला स्पीड, काफी स्लो है। जैसे ये पहन लेंगे ना, ये देखो फ्लैश बन जाएंगे बिल्कुल। तो ये था भाई अपना कमाल का एन्चेंटमेंट डेप्थ स्ट्राइडर। उसके बाद बात करते हैं बूट्स की नेक्स्ट एन्चेंटमेंट के ऊपर, फ्रॉस्ट वॉकर भाई। हाँ बिल्कुल, इसका नाम काफी ज्यादा अजीब सा है और काम भी काफी ज्यादा अजीब है। ये क्या करता है, ये भाई पानी को स्नो बना देता है। ये देख लो, फट से स्नो बन गया भाई। और जैसे ही दूर जाएंगे भाई फिर से पानी, और जैसे ही फिर से पास आएंगे फिर से स्नो भाई। <laughs> मतलब इसको पहन के भाई हम लोग आराम से पानी के ऊपर चल सकते, अपने को भाई स्विम करने की कोई जरूरत ही नहीं है भाई। देख सकते हो आराम से हम लोग पानी के ऊपर चल रहे और एक बार भी पानी के अंदर नहीं गए हम लोग। ये देख लो, पीछे देख लो भाई, आइस का <laughs> एक प्लेटफॉर्म बना दिया हम लोगों ने। तो ये कुछ भाई फ्रॉस्ट वॉकर का कमाल है भाई। तो चलते हैं अपना नेक्स्ट सेगमेंट के ऊपर, जो कि है भाई लैगिंग्स। बिल्कुल, तो लैगिंग्स के अंदर अलग से दो एन्चेंटमेंट होता है, स्विफ्ट स्नीक एंड थ्रॉन भाई। बात करते हैं भाई स्विफ्ट स्नीक के ऊपर। ये भाई 1.19 में आया था, काफी तबाहीदार आइटम है भाई। इसके मदद से हम लोग तेजी से चल सकते हैं बैठ के भाई। ये देखो बैठ गए हम लोग, ये अपना नॉर्मल स्पीड, अभी ये पहन लेंगे, ये देख लो स्पीड देख लो भाई, जैसे चल रहे भाई आराम से, लेकिन हम लोग स्नीक कर रहे हैं भाई। तो ये था भाई स्विफ्ट स्नीक का कमाल। इसके मदद से हम लोग बैठ के जल्दी से चल सकते हैं और इसके मदद से जो ब्रिजिंग होता है ना भाई, बहुत तगड़ा ब्रिजिंग होता है। बैठ के जो ब्रिजिंग करोगे तबाही मचा दोगे बिल्कुल। तो चलते हैं अपना नेक्स्ट एन्चेंटमेंट के ऊपर, जो कि है भाई थ्रॉन। ये भाई दोनों के अंदर लग जाता है, चेस्ट प्लेट में भी लग जाता है और लेगिंग्स में भी लग जाता है भाई। काफी मस्त आइटम है ये भी भाई। अपने को क्या करना है, थ्रॉन वाला पहन लेना है। ये दरअसल इस तरीके से काम करता है, अगर कोई भी मॉब तुम्हारे ऊपर अटैक करेगा और तुमने भाई थ्रॉन वाला एन्चेंटमेंट पहन के रखे होंगे तो भाई उस मॉब को भी डैमेज मिलेगा। ये आ गया ज़ॉम्बी, अगर ये मेरे को मारेगा, ये देखो इसको भी डैमेज मिल रहा है भाई, देख लो ये डैमेज लेके मर जाएगा भाई। तो कुछ इस तरीके से थ्रॉन काम करता है भाई, जो भी तुम्हें मारेगा भाई उसको डैमेज मिलेगा। अगर कोई प्लेयर भी हिट करेगा ना तब भी उसे डैमेज मिलेगा भाई। अभी बात करते हैं वो वाला एन्चेंटमेंट्स जो भाई हर एक आर्मर में लग जाता है, मतलब जूते में भी लग जाएगा, चेस्ट प्लेट में भी लग जाएगा, हेलमेट में भी लग जाएगा और लेगिंग्स में भी लग जाएगा। तो हम लोग पहले बात करने वाले भाई ब्लास्ट प्रोटेक्शन 4 के ऊपर भाई। ये बेसिकली एक ऐसा आइटम है ना, इसके मदद से हम लोग जो ब्लास्ट होता है ना, मतलब टीएनटी वाला ब्लास्ट या फिर अगर क्रीपर फट जाए तो उससे हम लोग थोड़ा सा बच सकते हैं भाई। तो ब्लास्ट प्रोटेक्शन को टेस्ट करने के लिए हम लोग पहले भाई एक नॉर्मल वाला आर्मर पहन लेते हैं, इसके अंदर कोई भी एन्चेंटमेंट नहीं है। अभी क्या करना है, थोड़ा सा साइड में चलते हैं भाई। <laughs> ओके, तो ये आ गए भाई हम लोग समुंदर के किनारे भाई। अभी देखो अपने को एक क्रीपर स्पॉन करना है ये वाला नॉर्मल आर्मर के ऊपर, देखते हैं कितना ज्यादा डैमेज मिलता है अगर कोई क्रीपर फटता है तो। ये लो क्रीपर आ गया बिल्कुल मुंह पे उसका, और ओ हो हो दो हट पे बचा मैं, सिर्फ दो हट पे। अभी पहले हेल्थ को रिकवर कर लेते हैं, उसके बाद फिर से टेस्ट करेंगे। अभी हम लोग टेस्ट करने वाले भाई ये वाले आर्मर के ऊपर, मतलब ये सबके अंदर ब्लास्ट प्रोटेक्शन 4 है भाई। ओके, ये आ गया अपना फुल हेल्थ। अब ये क्रीपर को बुलाते हैं और बिल्कुल मुंह पे खड़ा हो जाते हैं, बिल्कुल मुंह पे आ गए हम लोग। और देख लो कितना डैमेज, एक हार्ट और हाफ हार्ट। ये होता है भाई ब्लास्ट प्रोटेक्शन का कमाल। एक बार ग्लिच हो गया होगा, फिर से कर लेते हैं। ये आ गया बिल्कुल मुंह पे, फिर से फटा और एक हार्ट और आधा हार्ट का डैमेज भाई। तो ये था भाई कुछ ब्लास्ट प्रोटेक्शन का तबाही कमाल। उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट एन्चेंटमेंट के ऊपर, जो कि है भाई वन एंड ओनली भाई फायर प्रोटेक्शन। तो ये उठा लिया हम लोगों ने भाई फायर वाला प्रोटेक्शन।
अभी क्या करते हैं, अभी अपने पास है नॉर्मल वाला आर्मर, तो ये लेके हम लोग लावा में जाने वाले। बिल्कुल भाई ये कूद गए लावा में भाई, और डैमेज देख लो भाई, धमाकेदार डैमेज मिल रहा है। खत्म भाई, अगर नहीं उठा तो मरूंगा, मर गया भाई। Let's go, बहुत बढ़िया। तो लावा ने भाई दो मिनट में हमारा छुट्टी कर दिया भाई <laughs> नॉर्मल वाले आर्मर के ऊपर। अभी पहन लेते अपना फायर प्रोटेक्शन वाले आर्मर। अभी कूद जाते लावा के ऊपर और देखते कितने देर तक सरवाइव कर सकते हम लोग। वाओ भाई साहब देख लो, इतना स्लो डैमेज मिल रहा है, इतना स्लो डैमेज मिल रहा है, और ऊपर से अगर खाना खाते रहे ना तो कभी मरेंगे ही नहीं भाई लावा के अंदर। तो अगर हम लोगों ने फायर प्रोटेक्शन पहन लिया तो लावा के अंदर मरना तो कैंसिल है भाई, बिल्कुल कैंसिल। तो ये था भाई कुछ फायर प्रोटेक्शन का कमाल। अभी बात करते हैं अपना नेक्स्ट एन्चेंटमेंट के ऊपर, प्रोजेक्टाइल प्रोटेक्शन मेरे भाई। तो अभी इसका भी काम देख लेते हैं क्या काम में आता है ये। तो फिलहाल हम लोगों ने पहन के रखा है भाई नॉर्मल वाला आर्मर। अभी चलते हैं अपने जादुई गुफा में भाई, और इधर हमारे पास है भाई दो दो बढ़िया दोस्त। तो ये है हमारा दोस्त भाई। तो देख लो भाई जैसे ही इनके पास हम लोग आए डैमेज लेना शुरू हो चुका है भाई। तो देख लो भाई काफी ज्यादा लो कर दिया इन लोगों ने मेरे को, और ये इन लोगों ने भाई निपटा दिया मेरे को बहुत ही आसानी से भाई। चाय वाय पी के इन लोगों ने मेरे को मार दिया। अभी यही चीज अगर हम लोग प्रोजेक्टाइल प्रोटेक्शन वाला आर्मर पहन के करेंगे तो कुछ नतीजा ऐसा होगा भाई, देख लो हाफ हार्ट का भी डैमेज नहीं दे पा रहे ये लोग मेरे को। तो ये था भाई कुछ प्रोजेक्टाइल प्रोटेक्शन का कमाल भाई, जिसके मदद से हम लोग सल्कर वगैरह से बच सकते हैं। तो ये था कुछ भाई ओवरऑल फंडा भाई blast protection, fire protection and projectile protection का। अभी बात करते हैं अपना मेन किंग के ऊपर, <laughs> जो कि है भाई ओनली प्रोटेक्शन। बिल्कुल भाई ये है भाई अपना ओनली प्रोटेक्शन आर्मर भाई, जिसके मदद से अपने को ये जितना भी मैंने दिखाया ना, मतलब fire protection, blast protection and projectile protection, इनका पावर थोड़ा थोड़ा मिल जाता है, पूरा नहीं मिलेगा लेकिन थोड़ा थोड़ा मिलके भाई फाइनली बनता है सिर्फ प्रोटेक्शन भाई, जिसके मदद से हम लोग थोड़ा सा भाई लावा में जाके सर्वाइव कर सकते हैं। ये देख लो थोड़ा सा सर्वाइव कर सकते हैं, मतलब पहले जितना डैमेज नहीं मिल रहा है। क्रीपर से बच सकते हैं भाई, ये देख लो मुंह पे आ गया मैं, और कितना डैमेज मिला, तीन हार्ट का भाई। और थोड़ा सा भाई सल्कर से भी बचा लेता है अपने को, देख लो डैमेज तो मिल रहा है भाई लेकिन थोड़ा सा कम मिल रहा है भाई। तो ये था भाई कुछ प्रोटेक्शन फोर का कमाल, जो कि भाई सारा आर्मर एन्चेंटमेंट चुरा के बनाया भाई। अभी देखते हैं आर्मर को कैसे डिस्ट्रॉय करते हैं भाई, <laughs> मतलब खत्म कैसे करना है। देखो हर तरीके का जो आर्मर होता है ना, मतलब leather armour, iron armour, chain armour, diamond armour, ये सब भाई लावा के अंदर खत्म हो जाता है। बिल्कुल अगर हम लोग इसको लावा के ऊपर डालेंगे ना तो देख लो भाई, टट्टा गुड बाई खत्म। तो हमेशा के लिए क्या काम से भाई, <laughs> अभी मिलने वाला है नहीं। लेकिन यही लावा के ऊपर अगर हम लोग नेदरराइट के आर्मर डालेंगे तो वो कभी डिस्ट्रॉय होगा नहीं। ये देख लो अपना नेदरराइट के आर्मर। तो नेदरराइट के आर्मर दरअसल खत्म होता है भाई इसके अंदर, कैक्टस। हाँ बिल्कुल, ये सस्ती चीज के अंदर भाई <laughs> नेदरराइट के आर्मर जाता है भाई। इसके अंदर जैसे हम लोग कोई भी अपना नेदरराइट के आर्मर को ड्रॉप करेंगे, गायब हो गया भाई। बिल्कुल, ये पकड़ा आर्मर और ये गया और गायब भाई। तो ये है भाई असली तरीका <laughs> नेदरराइट के आर्मर को खत्म करने का, लेकिन पता नहीं कौन ही करता होगा खत्म भाई। तो चलो भाई आज का वीडियो इधर ही खत्म करते हैं। ये था कुछ आर्मर के ऊपर अपना चर्चा भाई। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और वीडियो को भी लाइक कर देना। मैं मिलता हूं तुम लोगों को नेक्स्ट वीडियो में।